Students problem solve करेंगे हम pressure in liquids से related अब जैसा कि हम जानते हैं students के हमारे पास जसना gases pressure exert करती हैं उसी तरह liquids भी जो हैं वो pressure exert करते हैं और उनके बारे में हमने फॉर्मॉलास भी जनरेट किये थे कि किया किस तरही के से हम जो है what is the pressure due to the water at the bottom of the swimming pool 2 meters deep यानि कि जिसना से आप देख सते हैं यहां एक swimming pool है हमारे पास जिसकी जो depth है वो मारे पस किती है 2 meters यानि कि जो ground से जो है 2 meters के depth पे है ठीक है अब अगर हम देखें कि हमारे पास हमने क्या find out करना है हमने pressure due to the water find out करना है at the bottom यानि कि बिल्कुल जो bottom है the lower surface है वहां जो है liquid की वज़ा से क्या pressure जो है वो exert कर रहा होगा water bottom के ओपर ठीक है और जबकि हमें density of the water मालूम है जो कि मारे पस कितनी होती है thousand kg per meter cube अब इसी का हम data में यही साइज चीज़े आरेंज़ कि हम students लिख देते हैं कि हमें row जो कि हम जिसे हम density से denote करते हैं ठीक है वहाँ पस कितनी है thousand kg per meter cube ठीक है और उसके बाद हमने pressure in the due to the water find out करना है जो कि liquid है उसके लिए में पी उसके और उसके आंगे question mark लगा दिए क्योंकि हमारे पस यहां से उसकी जो नीचे तक की depth है वो मापस कितनी है students two meters की है यहां से यहां से यहां तक जो नीचे ground bottom होगा वो मापस two meter deep होगा ठीक है अचा अब students लिए तो हमने data collect के लिए अब बहुत simple problem है हम इसको इसको solve के स्थांग कर सकते हैं इसका solution हमारे पस क्या होगा solution हमने pressure in liquids का formula पर रखा है जो कि हमारे पस क्या होता है P is equals to rho g h तीक है अब rho जो है students हमारे पर density of the liquid होता है इस case पर हमारे पस density liquid जो है वो student water है तीक है तो water की density जो कि हमारे पता है thousand kg per meter cube है 10 meters per second square होती है तीक है और h जो है वो depth होगी liquid है कि कितना deep आपने जो container है जिसमें आपने कोई भी liquid रखावा है वो आपके बास कितना deep है तीक है अब जिस तरह यहां तो मारे पस swimming pool है तो हमने देखना होगा कि हमारे पस उसकी height है total height हो कितनी है तीक है हम क्यूंके bottom पे उसकी bottom level पर यानि कि जो lowest level है उसकी pressure की value फ़र्णा करना चाते हैं तो हम वहां तक की height calculate करेंगे जो कि मापस two meters है रो की value हम thousand input करेंगे इस equation में thousand और सासा units भी डालते जाते हैं हम लोग students thousand kg per meter cube और multiply करना इसको आपने जी की value से जो कि मापस 10 meters per second square है और फिर multiply करना है h से जो कि मापस two meters है ठीक हो गया अब सारी values हमने इसमें input करने हैं students अब हम इसको calculate कर लेते हैं अब हमारा पस answer कितना हैगा two into ten हमारा पस twenty आजाएगा twenty और यह thousand as it is हम यहां लिखते हैंगे ठीक है अब आप देख सकते हैं कि इसकी units देख लेते हैं हम यहां meter cube है जो कि divide हो रहा है और यहां meter meter मीटर स्केर बनातेगा ठीक है तो हमारा पस k, g, अब हम यहां सारे units को पसे पहले multiply कर दोगी फिर हम इसकी cancellation कर लेंगे students kg meter square upon, sorry meter square upon meter cube and into second square ठीक है यह हमारा पस सारी modification होगी अब अगर हम इसको solve करते है students हमारा पस कितना आता है 20,000 kg per meter एक साथ सेकंड square ठीक है, meter and second square ठीक है अब अगर हम देखे students के हमारा प्र पास्कल्स होगी होता है, यह हमारा पस प्रेशर कर यॉनिट युनिट युनिटी अपर हमारा पास तो अगर हम देखें, Newton per meter square, तो अगर हम देखें, Newton per meter square, कैसे बराइबर आएगा इस unit के kg meter per second square, तो वह भी हम देख लेते हैं, इसी problem में, कि हमारे पास Newton जो होता है, तो अगर हम देखें, क्जिए, क्जिए, मीटर सेकंड स्केर, तो अगर हम देखें, मीटर सेकंड स्केर, तो यह देख सकते हैं, कि यह unit और यह unit बराबर हैं, तो इसी वज़ा से मैं इसकी जगह, Newton upon meter square, ताके, इस चीज़ को क्लिया जा सकें, यह चीज़ भी हमारे पास, Newton per meter square के बराबर होती है, Newton per meter square के बराबर है, यह चीज़, तो इसी वज़ा से हम इसको Newton per meter square भी लिख सकते हैं, और इसका another unit जो है, वह माँ पस क्या है, students pascals, और जिसके लिए हम क्या लिखते है, PA, तीक है PA stands करता है pascals को, और यह भी माँ पस इसका ऐसा unit है, तो इस तरहा students हमने जो है, वो pressure in the liquid, जो है, वो calculate कर दिया, swimming pool के लिए,